कल्कि 2898 एडी मूवी रिव्यू, फुल पैसा वसूल है प्रभास की कल्कि 2898 एडी, वीएफएक्स देख भूल जाएंगे हॉलीवुड फिल्में। प्रभास की मोस्ट अवेटेड फिल्म कल्कि दो हज़ार आठ सौ अट्ठानवे एडी आखिरकार बॉक्स ऑफिस पर रिलीज हो गई है। इस फिल्म में प्रभास के साथ एक्ट्रेस दीपिका पादुकोण, अमिताभ बच्चन, कमल हासन और मौनी रॉय भी लीड रोल निभाती नजर आ रही हैं। नाग अश्विन के निर्देशन में बनी यह फिल्म पौराणिक कथाओं और विज्ञान को एक साथ जोड़ती है। ऐसे में हर कोई जानना चाहता है कि क्या ये फिल्म दर्शकों पर अपना जादू चला पाई या फिर नहीं। कल्कि दो हज़ार आठ सौ अट्ठानवे एडी में पौराणिक कथाओं के साथ कलयुग के चरम को दिखाया गया है। इस फिल्म की शुरुआत दुनिया के आखिरी शहर काशी से होती है। काशी में रहने वाला यास्किन कमल हासन एक नई दुनिया का सपना देखता है और अपने इस सपने को पूरा करने के लिए उसे एक एक्सपेरिमेंट की जरूरत है, जिसे वो सुमति दीपिका पादुकोण पर इस्तेमाल करना चाहता है। भैरव प्रभास एक बाउंटी हंटर है, जिसे सुमति को खोजने की जिम्मेदारी दी जाती है, लेकिन इस दौरान भैरव को अश्वत्थामा अमिताभ बच्चन का सामना करना पड़ता है। ऐसे में देखना होगा कि यह लड़ाई कौन जीतेगा और क्या अश्वत्थामा सुमति को बचा पाएंगे या फिर सुमति को कॉम्प्लेक्स के अंदर क्रूर इरादों वाले लोगों द्वारा कब्जे में ले लिया जाएगा। कल्कि दो हज़ार आठ सौ अट्ठानवे एडी का वीएफएक्स बेहद ही शानदार है। हालांकि कहीं ना कहीं इस फिल्म की कहानी और स्क्रीन प्ले थोड़ी कमजोर है, लेकिन फिल्म में वीएफएक्स को देखकर भारतीय ऑडियंस को इंडियन फिल्म मेकर्स पर गर्व होने वाला है। डायरेक्टर नाग अश्विन की इस फिल्म के लिए खूब प्रशंसा होनी चाहिए, क्योंकि प्राचीन पौराणिक कथाओं से ली गई इस फिल्म की कहानी को उन्होंने भविष्य की घटना से जोड़ा है। उनकी वीएफएक्स टीम ने भी काबिले तारीफ काम किया है। इस फिल्म की सबसे अच्छी बात यह है कि कहानी को अच्छे से समझा जा सकता है।